यूपी के मुरादाबाद में बिजली करमचारियों से मारपीट का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि बिजली करमचारी कनेक्शन काटने गए थे जिस दोरान लोगों ने उनकी जम कर पिटाई कर दी उत्रप्रदेश मुरादाबाद के थाना कोतवाली शेत्र में उस समय हड कम्प मच गया जब बजली विभाग के जैई और करमचारियों को कुछ लोगों ने लाठी गंडों से पीट कर घायल कर दिया दरसल मामला उस समय का है जब बजली विभाग के बकाय को लेकर तीम उब भोकता के घरों पर पहुंची थी जिससे चलते बजली विभाग के तीम द्वारा बजली के बकायदारों की लाइन काचनी की प्रक्रिया चल रही थी उसी समय जई राकेश कुमार पर कुलदीप और सोनू नाम की व्यक्ति ने मामली कहा सुनी पर लोही की जोर से हमला कर दिया अपने अधिकारी को पिट्टा देख बिजली विभाग के करंसारी नेमसंद वा मोहन जई राजेश कुमार को बचाने पहुंसे तो उनकी पिटाए कर घायल कर दिया गया क्या मामला था आज नाइन काटने के लिए हम पटवा कुवा में गए हुए थे तो वहां पर कुलदीप है उर्फ सौनू उसके कनेक्शन था दो क्लोवाट का कमर्शियल जिस पर 2468 सुपेगा पकाया था जिए उसकी लाइन काटने के दो काटने से पहली हमने उसको बोला के जमा कर दी तो वह एक्दम घर के अंदर गया भागते हुए वहां से लोगे की रोट निकालके लिया है और मार्पीट गाली गलोट बगएर सुरू कर दी उसमें और लाइन काटने नहीं दी सरकारी कार में बादा पूरे महकमे में हरकम मच गया बिजली विभात के आलादिक और पूलिस कर्मी मोके पर पहुंच गए उसके बाद बिजली करमचारी की शिकार पर आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी गई है वहीं अब बिजली करमचारी ने बिना सुरक्षा के चैकिंग करने से इंकार कर दिया है गुलादबाद से बंटी सक् पोड़